चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के इस 23 फरवरी में क्या नया है आपके लिए यहाँ पर। तो सबसे पहले एक अच्छी खबर, अच्छी खबर ये है कि जिन छात्रों ने खान निरीक्षक यानी कि जी हाँ माइंस इंस्पेक्टर का फॉर्म भरा था बिहार एसएससी के तहत, चूंकि देखिए एक ऐसा आयोग है ये बिहार का जो कि बहुत ही ज़्यादा सुस्त है और अपनी परीक्षाएं लेने में तो और भी ज़्यादा सुस्त है। तो ये वैकेंसी देखिए निकालने हुए अभी आप लोगों को छः महीने से ऊपर हो चुका है। आप लोगों को एक चीज़ क्लियर मैं कर देना चाहता हूँ कि अब यहाँ पे अपडेट दिया गया है कि अप्रैल में होने की संभावना है, ठीक है, एक डेट नहीं दिया गया है, संभावित तिथि दे दी गई है कि अप्रैल में आप लोगों की परीक्षाएं होंगी। चलिए अच्छी बात है, कम से कम हो सकता है कि इस डेट, इस बीच में आप लोग का डेट भी निकाल दिया जाए। हम लोग के अगर वीडियो बनाने से इन लोगों को थोड़ा सा शर्म आए तो ये लोग जरूर इसका नोटिफिकेशन निकाल के आप लोग का एग्जाम डेट क्लियर भी कर देना चाहेंगे। तो आशा करते हैं कि अप्रैल में इसका एग्जाम हो जाए और आप लोगों की ज्वाइनिंग कम से कम मई अप्रैल तक, जो मई जून जुलाई तक ये कंप्लीट करके यहाँ पे आप लोगों की ज्वाइनिंग भी करा दी जाए। तो आप लोगों को बोला जाए कि वेबसाइट पे विजिट करते रहिए। ऑल द बेस्ट है आप सभी छात्रों के लिए। पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आते हैं तो उसके बाद थोड़ा सा डिटेलिंग भी दिया जाता है। तो ये कल अपडेट दे दिया गया था रात को, ठीक है। तो ये आपको अपडेट मिल रहा है अभी इस न्यूज़ के माध्यम से, तो प्लीज़ जाके देखिए अभी वेबसाइट बिहार एसएससी का, वहां से आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। खबरों की माने तो हम बात करेंगे दोस्तों बिहार में शिक्षक भर्ती को लेकर। तो एक और ऐसी वैकेंसी जो कि बिहार में 2019 की प्रक्रिया चल रही है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपकी बात करूंगा प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक की नियुक्ति पत्र के बंटने को लेकर, जहां पे बयालीस हजार सैंतालीस शिक्षकों को आज नियुक्ति पत्र जी हाँ 23 फरवरी से लेकर 26 फरवरी के बीच में बांटनी है। जी हाँ, एक अच्छी खबर इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि ये प्रक्रिया में काफी उलझने आई, कोर्ट में गया मामला, फिर निकल कर सामने आया, बहुत सारी चीजों को लेकर यहाँ पे अभी भी छानबीन चल रही है। क्योंकि यही नहीं, फर्जी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ जो भी छात्र यहाँ पे अगर ज्वाइनिंग कर भी लेते हैं तो 30 सितंबर तक उनको बाहर कर दिया जाएगा नियुक्ति पत्र बंटने के बाद भी। तो अब मैं अभी से आप लोग को ये चीज क्लियर कर देना चाहता हूं कि भाई जिसका हक है उसको उस हक पे जाने दीजिए और उसको नौकरी करने दीजिए। फर्जीवाड़ा करके कोई फायदा होता नहीं है। क्योंकि देखिए अभी हाल ही में एक और खबर आ रही है, बेल्ट्रॉन जो कंपनी है उसका फर्जी वेबसाइट बना दिया गया है। इसके बारे में बताऊंगा डिटेल में आपको थोड़ा सा, लेकिन सावधान रहने की जरूरत है आपको भी। चलिए मैं खबरों में ले चलता हूं और शिक्षक नियुक्ति पत्र को बांटने को लेकर यहाँ पे अपडेट देता हूं कि नियुक्ति पत्र मिलने के बाद योगदान के पहले क्या क्या करना होगा आपको। तो दो तीन चीजों पे ध्यान रखिएगा। पहला चीज क्या है यहाँ पे कि देखिए यहाँ पे एक अभियान चल रहा है बिहार में जो कि माननीय नीतीश कुमार जी की अध्यक्षता में हो रही है, समाज सुधार अभियान, जिसमें कि दो चीजें आपको अपने अपडेट में रखना होगा। क्या पहला चीज कि जब भी आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा उससे पहले आपको एक डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे देना होगा लिखित में करके कि आप ना तो दहेज देंगे ना ही दहेज लेंगे, और अगर कोई ऐसा करता है तो उसके विरुद्ध में आप यहाँ पे कार्रवाई भी करेंगे। जी हाँ, और दूसरा चीज की शराबबंदी को भी लेकर यहाँ पे आपसे एक जो है फॉर्म फिलअप करवाया जाएगा, है ना, जो कि मद निषेध उत्पादन विभाग की तरफ से अपडेट रहेगा, तो उसको भी लेकर आपको एक सिग्नेचर करना होगा अपने आप को कि यहाँ पे जी हाँ, दहेज और नशाखोरी बाल विवाह को लेकर इस सभी चीजों को समाप्त करने का आप लोग प्रण प्रण लेते हैं जो शिक्षक यहाँ पे ज्वाइनिंग कर रहे हैं। और खासकर तो दहेज वाला तो आपको एक फॉर्मेट देना पड़ेगा यहाँ पे आपको कि हम लोग दहेज नहीं लेंगे शादी करने के लिए, या फिर किसी को देने नहीं देंगे ऐसा, या लेंगे नहीं, ऐसा आप लोग एक पत्र जो है यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। तो ये हो गया एक तो पहला चीज। दूसरा चीज, योगदान देने से पहले क्या है यहाँ पे कि योगदान देने से पहले आपको अपना मेडिकल सर्टिफिकेट, जैसे कि मान लीजिए जिस भी जिले की आपको नियुक्ति पत्र मिल रही है उस जिले के सदर अस्पताल में जाके आपको अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना होगा, जिससे कि आपकी फिटनेस को लेकर भी यहाँ पे सरकार अपडेट रहे कि मतलब आप फिट हैं और नौकरी करने के यहाँ पे योग्य हैं। तो अब खबर चलते हैं उन बयालीस हजार शिक्षकों की बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो भी शिक्षक अभ्यर्थियों को यहाँ पे आज मिलेगा नियुक्ति पत्र, तो प्राथमिक स्कूल में यह नियुक्तियां होने जा रही हैं। चूंकि आपको मैं पहले बता दूं कि ये नब्बे से बानवे हजार चौरानवे हजार की टोटल वैकेंसी है शायद, है ना। और इसमें आप लोगों को प्राथमिक स्कूलों में प्राथमिक स्कूलों में यहाँ पे बयालीस हजार सैंतालीस चयनित शिक्षक जो अभ्यर्थी हैं उनको बुधवार से नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे, यानी कि आज से। और ये 23 फरवरी से लेकर 26 फरवरी तक नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे। और खासकर आज यानी कि 23 फरवरी को आज की डेट में आप लोगों को करीब 25 से, है ना, 25 से 30 ऐसे जिले होंगे जिनमें कि नियुक्ति पत्र ये बांट दिए जाएंगे हर हाल में। अगर कोई छूटता भी है तो 26 फरवरी तक उसको कवर किया जा सकेगा। अकेले 23 फरवरी को 25 से 30 हजार अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटने जाने की संभावना है, जिनमें कि सीतामढ़ी, दरभंगा, मधुबनी, बेगूसराय, समस्तीपुर, रोहतास, खगड़िया, जमुई में इसका शेड्यूल एक से अधिक दिन तक के लिए तय किया गया है। तो भाई यहाँ पे छात्र ज्यादा होंगे तो इसलिए ऐसा किया गया है। और देखिए रोहतास का भी नाम है यहाँ पे, तो ध्यान में रखिएगा आप लोग जो भी छात्र रोहतास से हैं घबराएंगे नहीं। 23 से लेकर 26 तारीख तक इनका जो शेड्यूल जारी किया गया है। जानकारों के मुताबिक बता दें कि प्रदेश में 2015 के बाद प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति पत्र बांटे जा रहे हैं। अब 2015 कहाँ है और 2022 कहाँ है आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भाई लंबा प्रोसेस इसलिए है, वैकेंसी ज़्यादा इसलिए है क्योंकि हर साल का अगर आप लोग वैकेंसी जोड़ कर देखेंगे तब जाके ये वैकेंसी यहाँ पे इतना पूरा भी हो रहा है। तो शिक्षकों का अभी हालात जो है देखा जाए तो हर स्कूल में बहुत कमी थी, तो अब इनकी नियुक्ति पत्र मिलने के बाद प्राथमिक स्कूलों में भी नए शिक्षकों की जो नियुक्ति होगी यहाँ पे जब आएंगे योगदान देंगे तो काफ़ी स्तर अच्छा होगा और ये जो वो शिक्षक होंगे जो कि छात्रों को पढ़ा सकेंगे। छठे चरण में प्राथमिक शिक्षकों को नब्बे हज़ार सात सौ पदों के लिए विज्ञापन निकाला गया था और यह नियोजन की प्रक्रिया देखिए 2019 से चल रही थी, ठीक है। ये प्रक्रिया 2019 से चल रही थी आपके नियोजन की प्रक्रिया, जिसको लेकर अब यहाँ पे फाइनली यहाँ पे आपका नियुक्ति पत्र बांटने की बात की गई है। दरभंगा में अगर देखा जाए तो सबसे अधिक छात्र होंगे यहाँ पे सैंतालीस सैंतालीस सौ चौरानवे छात्र, लगभग पैंतालीस सौ कह लीजिए यहाँ पे जिनको नियुक्ति पत्र मिलने वाला है। और जहाँ पटना में आज के डेट में तेरह सौ अड़तीस बांटे जाएंगे नियुक्ति पत्र छात्रों को। तो ये एक अपडेट है दोस्तों यहाँ से। और ये चल रही है, देखिए अभी आपको बता दें कि छठे चरण की प्रक्रिया, सातवें चरण की प्रक्रिया में अभी बिहार एसटीईटी वाले छात्रों को भी शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो वो प्रक्रिया कब शुरू होगी? तो वो प्रक्रिया अब जल्द ही, क्योंकि जैसा कि शिक्षा विभाग ने हमें अपडेट भी दिया है हम लोगों को कि यहाँ पे आप लोग का प्रक्रिया खत्म होने के बाद, जैसे ही छठे चरण का नियुक्ति पत्र बंटने के बाद सातवें चरण में कार्य शुरू हो जाएगा। यानी कि अप्रैल बताया गया था, अप्रैल से मई के महीने में आपका सातवें चरण का भी प्रक्रिया यहाँ पे तेजी आएगी और इनकी भी ज्वाइनिंग को लेकर जल्द से जल्द अपडेट कर दिया जाएगा। तो आशा करते हैं कि ये जो शेड्यूल है, मतलब जारी जो किया गया है यहाँ पे, आज सफल हो जाए, आज कोई दिक्कतें ना आए। आपको अपने नियुक्ति पत्र बंटने के बाद यहाँ पे आपको दो चीजों को देखना देखना होगा, खासकर दहेज प्रथा को लेकर एक फॉर्मेट सिग्नेचर करना होगा, एक दोस्तों आप लोगों का मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह सब कुछ देना होगा यहाँ पे, जो कि सदर अस्पताल आपके उस जिले से बन सकेगा। दोस्तों खबरों की माने यहाँ पे तो बेल्ट्रॉन के माध्यम से एक खबर आ रही है। जी हाँ, ये खबर है उनके वेबसाइट को बनाकर यहाँ पे नौकरी का विज्ञापन निकाला गया था, क्योंकि ये खबर हर एक अखबारों में आ गया है। बेल्ट्रॉन एक एसआर की परीक्षाओं की तैयारी करते हैं, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है Unacademy की तरफ से। Unacademy मेगा subscription ऑफर दे रहा है आप सभी छात्रों के लिए। अगर आप 24 महीने का बीपीएससी का subscription लेते हैं, यानी कि दो साल का subscription लेते हैं आप यहाँ पे, तो तीन महीने का subscription आपको बिल्कुल यहाँ पे फ्री रहेगा। बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी अगर आप यहाँ पे कर रहे हैं तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोग आप लोग सभी छात्रों के लिए जो यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हैं। दूसरी अपडेट यहाँ से है दोस्तों कि अगर आप बिहार के पुलिस एग्जामिनेशंस की तैयारी करते हैं, जैसे कि बिहार में अभी मद्य निषेध उत्पादन सिपाही भर्ती की जो दसवीं कक्षा के आधार पर वैकेंसी निकाली गई है, या फिर अगर आप बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं, BIHAR SI या ईएसआई का वैकेंसी आता है, या फिर आप बिहार एसएससी की तैयारी करते हैं जिसमें कि इंस्पेक्टर के पदों के लिए भी वैकेंसी होती है, तो आपके लिए यहाँ पे ये एक अपॉर्चुनिटी आ रही है कि Unacademy लेकर आया है दोस्तों यहाँ पे क्रैक बिहार पुलिस एग्जामिनेशन। जी हाँ, इसमें आपको recorded classes मिलेंगी, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा, साथ ही साथ कंप्लीट सिलेबस कराए जाएंगे आपको, और एक स्ट्रक्चर्ड कवर कोर्स रहेगा आपका जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार किया जाएगा। और इसके लिए आपको बिहार के टॉप एजुकेटर जो है एजुकेट करेंगे। जी हाँ, लेकिन ये अपॉर्चुनिटी बहुत ही लिमिटेड है। आप लोग देखिए यहाँ पे दो सौ आठ रुपये में आप लोग जो है दो सौ आठ रुपये पर मंथ में, है ना, पर मंथ में आप लोग 12 महीने का ये कोर्स कर सकते हैं ज्वाइन। वहीं पर अगर 6 महीने का कोर्स करते हैं तो पर मंथ आपसे तीन सौ तैंतीस रुपया फीस चार्ज किया जाएगा। तीन महीने का कोर्स लेते हैं तो पाँच सौ रुपये पर मंथ का कोर्स लगेगा यहाँ पे। तो ये आपका मंथ वाइज जो है, जो है फीस लगेगा। तो आप लोग यहाँ पे फीस जो है मंथली पे करके भी घर बैठे तैयारी कर सकते हैं बिहार की परीक्षाओं की। अगर आप यहाँ पे इनकी परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं तो मेरी तरफ से एक रेफरल कोड आपको है दोस्तों, जितेंद्र टेन। जितेंद्र टेन का इस्तेमाल कर लीजिएगा इस कोर्स को लेने के लिए, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी आपके इन सभी कोर्स में मिल जाएगा। तो ऑल द बेस्ट है आप सभी।